Hello friends, you are welcome in our YouTube channel Aimbase Educator. जैसा कि आप सभी को मालूम है कि आप सबके लिए Aimbase Educator समय समय पर सफल छात्र छात्राओं से आप लोगों को रूबरू कराता रहा है, जिससे कि आने वाली आगामी परीक्षाओं के लिए या तो कंपटीशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स के लिए एक मोटिवेशन हो सके। इसी क्रम में आज हम जनपद लखीमपुर खीरी की तहसील गोला की ग्राम सभा परासन के बड़े ही होनहार स्टूडेंट Anurag Tiwari जी से आप लोगों को रूबरू कराएंगे। तो बने रहिए वीडियो में अंत तक। और सबसे पहले हम Anurag Tiwari के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी दे दें। Anurag Tiwari जो प्राथमिक पाठशाला से पढ़कर कक्षा पाँच तक पढ़े हैं और उसके बाद में आपने कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप सफलता प्राप्त की है। हाई स्कूल के भी आप जनपद टॉपर रहे, तो इसी बार अभी CBSE बोर्ड ने जो तेरह जुलाई को अपना परिणाम घोषित किया है उसमें भी आप अट्ठानवे पॉइंट दो प्रतिशत अंक हासिल करके जनपद स्तर पे आपने टॉप किया है। और इसी के साथ में सबसे जो खास उपलब्धि आपको हम बता दें, आपको न्यूयॉर्क की कॉर्नेल यूनिवर्सिटी ने सौ प्रतिशत स्कॉलरशिप के साथ अपने यहाँ एडमिशन के लिए ऑफर किया है। और आज Anurag Tiwari की चर्चा मेन स्ट्रीम मीडिया से लेकर के सोशल मीडिया में खूब हो रही है। जी हाँ, इसी क्रम में आज हम भी पहुँचे हैं Anurag Tiwari के घर पे और हमने भी Anurag Tiwari से जानना चाहा है उनकी सफलता की कहानी और उन्हीं की जुबानी। मैंने भी उनसे सवाल पूछे हैं और उनके मम्मी पापा से भी उस वही सवाल की सफलता आपको मिली है, कैसा लग रहा है, वही पुराना सवाल और जिसका वही एक जवाब रहता है निश्चित, बहुत अच्छा लग रहा है। ऐसा सवाल है जो ना कभी अब तक सवाल बदला है और ना तो उसका जवाब। जी हाँ, क्योंकि आपको मालूम है सफलता के बाद मिलने वाला आनंद जो है वो शब्दों से परे होता है, उसे शब्दों में गढ़ा नहीं जा सकता है, शब्दों में बताया नहीं जा सकता है। उसी तरह से आज हमें भी जवाब मिला Anurag Tiwari और उनके माता-पिता से, बहुत अच्छा लग रहा है। और आप लोगों को ये भी बता दें, Anurag Tiwari न्यूयॉर्क की कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स से ग्रेजुएशन करेंगे। प्राप्त की है, इतना बड़ा नाम उसने कमाया है, जहाँ पे लोग करोड़ों खर्च करके नहीं पहुँच पा रहे हैं, आपका बेटा मेहनत के बदौलत वहाँ तक पहुँच रहा है, कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है।
आ, तो हमारे साथ में हैं Anurag Tiwari जी, जानते हैं सफलता की कहानी और अनुराग Anurag Tiwari जी की खुद उनकी जुबानी। सबसे पहले Anurag Tiwari जी, सफलता की आपको बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
अनुराग जी, सबसे पहले तो हमारे दर्शकों को आप अपनी प्रारंभिक शिक्षा के बारे में बताइए कि प्रारंभ प्राइमरी से लेकर के आप कैसे कैसे स्टेप बाय स्टेप कहाँ तक पहुँचे हैं। सबसे पहले प्राइमरी की शिक्षा के बारे में आप बताइए।
जी, मैं सबसे पहले बताऊंगा कि मैं यहाँ परासन के ही प्राइमरी स्कूल से पढ़ा हूँ कक्षा पाँच तक। फिर उसके बाद मुझे विद्या ज्ञान स्कूल सीतापुर के बारे में पता चला। ये शिव नाडर फाउंडेशन द्वारा चलाया गया एक स्कूल है, जहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र के बच्चों को पूरी स्कॉलरशिप दी जाती है कक्षा छः से बारह तक पढ़ाने में। तो मेरे बड़े भाई हैं, उन्होंने इस प्रोसेस में मेरी मदद की, तो कक्षा छः से बारह तक की पढ़ाई मैंने वहाँ विद्या ज्ञान स्कूल सीतापुर से ग्रहण की।
और जो आपने उच्च प्राथमिक शिक्षा जो प्राप्त की है वो कहाँ से प्राप्त की है?
जी, मैं क्लास ट्वेल्थ तक सीतापुर विद्या सीतापुर स्थित विद्या ज्ञान स्कूल से पढ़ा। अब उसके बाद जो मैं ग्रेजुएशन करना जा रहा हूँ वो अमेरिका में स्थित कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से इकोनॉमिक्स और मैथ में ग्रेजुएशन करने जा रहा हूँ।
अभी आपके पिताजी से हमें जानकारी मिली है कि इससे पहले आप एनडीए परीक्षा भी पास कर चुके हैं, इसके बारे में भी ज़रा हमारे दर्शकों को बताएं।
जी हाँ, एक एनडीए की लिखित परीक्षा होती है, वो मैंने पास की थी। हालांकि मैं एसएसबी कैंप के लिए नहीं जा रहा हूँ इस समय कोरोना का माहौल देखते हुए, और चूँकि मेरा एडमिशन हो चुका है तो मैं सोचता हूँ वो मेरे लिए एक बेटर ऑप्शन होगा।
और जो आपने ग्रेजुएशन के लिए इकोनॉमिक्स और मैथमेटिक्स को चुना है, तो ज़रा हमारे दर्शकों को इसके बारे में भी बताइए, आखिर इकोनॉमिक्स ही क्यों?
जी, सबसे पहले मैं इसमें अपने टीचर को धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि उनकी वजह से मेरा इकोनॉमिक्स में इंटरेस्ट बढ़ा। और मैं कहना चाहता हूँ कि आजकल जैसे देशों में जो लड़ाई है तो आजकल विजेता वो नहीं होता जिसके पास हथियार ज़्यादा हैं। आजकल के युद्ध बाज़ारों में जीते जा रहे हैं। तो जिस देश की अर्थव्यवस्था ज़्यादा मजबूत है वो देश मजबूत है। तो मैं चाहता हूँ कि मैं अमेरिका से पढ़ूँ, देखूँ कि वहाँ से एक्सपीरियंस ग्रहण करूँ और अपने देश में आके वो अपने देश की मदद करूँ, ताकि हमारा देश भी मजबूत है वो और मजबूत बने।
तो ये Anurag Tiwari जी बता रहे हैं कि हिंद जो इकोनॉमिक्स आपने ले रखी है उससे आकर के हम अपने देश की आर्थिक स्थिति को सुधारना चाहते हैं। Anurag Tiwari जी, आपके साथ में इकोनॉमिक्स के साथ में कम्बिनेशन है मैथमेटिक्स का, तो ये दोनों सब्जेक्टों के कम्बिनेशन की क्या वजह है?
जी, सबसे पहले इकोनॉमिक्स और मैथ, सबसे पहले तो मेरे टीचर्स ने मुझे सजेस्ट किया कि ये कॉम्बिनेशन सबसे बेटर रहेगा। और चूँकि हम जानते हैं कि इकोनॉमिक्स में कई सारी चीज़ें हैं जो कि गणित पर बेस्ड हैं, तो ये कॉम्बिनेशन उसके साथ बेस्ट है। और जैसे गणित में मेरा इंटरेस्ट भी शुरुआत से रहा है, तो इसीलिए मुझे लगता है ये मेरे लिए बेस्ट ऑप्शन है।
हाँ, तो आपका बड़ा ही फेवरेट सब्जेक्ट रहा है मैथमेटिक्स और इकोनॉमिक्स। तो अभी अभी आपकी इंटर CBSE बोर्ड का रिज़ल्ट जो तेरह अभी जुलाई को ही आया है, आप ज़रा उसके बारे में भी बताइए, आपने इसमें आप कितने मार्क्स पाए हैं?
जी, मेरे कक्षा बारह की CBSE बोर्ड की बारहवीं की परीक्षाओं में अट्ठानवे दशमलव दो परसेंट नंबर आए, जिसमें कि मेरे इतिहास, हिस्ट्री और इकोनॉमिक्स इन दो सब्जेक्ट में मेरे शत प्रतिशत सौ नंबर आए और पॉलिटिकल साइंस राजनीति शास्त्र में निन्यानवे, इंग्लिश में सत्तानवे और गणित में पंचानवे।
तो इस तरह से Anurag Tiwari जी की प्रतिभा के बारे में आप लोगों को अंदाज़ा लग रहा होगा कि, कि कितने ये प्रतिभा के धनी हैं। इन्होंने साबित करके दिखा दिया है कि प्रतिभाएं किसी की मोहताज नहीं होती हैं, ना तो उन्हें किसी ही सरहद में कैद किया जा सकता है। क्या शहर हो के क्या गांव हो, प्रतिभाएं हर जगह मौजूद हैं। Anurag Tiwari जी, हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।